तो आप सभी को नमस्ते, प्रणाम। मैं आपका अपना ठाकुर Prakhar Singh और रात के दस बज चुके हैं और कहानी का जो सिलसिला है बदस्तूर जारी है। आमतौर पे किसी इंसान की, खासकर अगर कोई बच्चा हो, तो उसकी लड़ाई लड़ने वाला या तो उसकी माँ होती है या फिर उसका बाप होता है। अगर ऐसा हो कि जो पिता है वो है नहीं और माँ ही अपनी औलाद की दुश्मन हो जाए, हालांकि ऐसा होता ही बिल्कुल कम है, लेकिन अगर कभी ऐसा हो कि पिता नहीं हो और माँ ही औलाद की दुश्मन हो, यानी जो कुछ गलत किया है वो खुद माँ ने किया है, तो ऐसे हाल में उस बच्चे की लड़ाई लड़ेगा कौन? आज की कहानी इसी घटना पर आधारित है और इस कहानी में सबसे हैरान करने वाली बात यह है कि जहां उस लड़की का, उस बच्ची का साथ पूरी दुनिया छोड़ देती है, पिता छोड़ देता है, माँ छोड़ देती है, उसके बाद एक दादी उस बच्ची के लिए खड़ी होती है, पुलिस से लेके कोर्ट कचहरी तक का पूरा चक्कर लगवाती है और अंत में जो दोषी थे, जो अपराधी है, उनको सज़ा दिलवाती है। तो सीधा सीधा इस कहानी का रुख करते हैं और इस कहानी की शुरुआत होती है केरल से। केरल में एक जगह है तिरुवनंतपुरम और इसी तिरुवनंतपुरम में एक परिवार रहा करता था। बात है साल दो हज़ार चार पाँच की। साल दो हज़ार पाँच में उस परिवार में एक शादी होती है। शादी होने के बाद शादीशुदा ज़िंदगी आगे बढ़ती है। आगे बढ़ने के बाद एक बच्चा जन्म लेता है, एक बेटी। बेटी जन्म लेती है, परिवार वाले खुश होते हैं कि चलो घर में बिटिया पैदा हुई है। थोड़ा और वक्त गुजरता है, दो तीन साल। उसके बाद एक और बेटी जन्म लेती है, यानी अब घर में पति है, पत्नी है, दो बेटियां हैं। इसके बाद अब घर पे दो बेटियां, बेटियों की जिम्मेदारी, शादी वगैरह भी करनी थी। तो गांव में ये लोग रहते थे, तो इनके जहन में आया कि गांव में रहने के बाद उस हिसाब से ज़िंदगी चल नहीं पाएगी, शादी करनी होगी, बच्चों को पढ़ाना होगा, परवरिश करनी होगी। तो एक काम करते हैं, कहीं और चलते हैं जहाँ बढ़िया रोज़गार हो, जहाँ बढ़िया नौकरी मिल सके, कामकाज कर सकें। इसी वजह से जो मियाँ बीवी थे अपने दोनों बच्चों को लेके चले जाते हैं शहर और जाके वहीं शहर में रहने लगते हैं। सारी चीज़ बिल्कुल ठीक चलती हैं, ठीक ठाक नौकरी मिल जाती है। वक्त के साथ साथ बच्चियां भी बड़ी होती हैं, लेकिन इसी बीच जब बच्चियां बड़ी हो रही थी तभी उस घर के जो मुखिया थे, यानी इन बच्चियों के जो पिता थे, उनकी तबीयत कुछ ख़राब होने लगती है। कभी ऐसा होता कि मार्केट जाते वापस नहीं आते, इधर खोजने वाले खोजने निकलते और मार्केट में भी अगर कुछ लोग उन्हें मिलते हैं और पूछते हैं कि आप कौन हैं, कहाँ जाना है, घर पहुँचा दूँ, तो ऐसे हाल में वो जो बच्चियों के पिता थे वो अपने घर का एड्रेस भी नहीं बता पाते, यानी कभी ऐसा होता कि एड्रेस भी भूल जाते हैं। अब ये दिक्कत होने लगी तो डॉक्टर वगैरह को भी दिखाया, ठीक ठाक जांच पड़ताल हुई, दवा वगैरह भी करवाया, लेकिन ज़्यादा आराम, ज़्यादा चीज़ें हुई नहीं। वक्त के साथ साथ इनकी बीमारी बढ़ने लगी। बच्चियों की जो जिम्मेदारी थी वो माँ पे आ गई। माँ ने अपने तरीके से थोड़ी बहुत दवा करवाई, जहाँ तक हो सकता था इलाज करवाने की कोशिश की।
लेकिन जब डॉक्टर ने कहा कि अब ये ज़्यादा ठीक नहीं हो सकते, जो स्थिति है अभी इनकी परमानेंट स्थिति रहेगी, तो ऐसे हाल में माँ के पास दो ऑप्शन था। पहला कि अपने पति से ईमानदारी से रहे, जैसा भी है जो भी है, उसने मांग में सिंदूर भरा है, साथ जीने मरने की कस्में खाई हैं तो उस कसम पे अडिग खड़ी रहे, अपने बच्चियों को पाले पोसे, उनको आगे बढ़ाए, अपने पति का जीवन भर साथ दे जब तक हो सकता है। और दूसरा कि कोई दूसरा पार्टनर देख ले, उसी के साथ अपने आगे की ज़िंदगी शुरू कर दे। पति मरता है तो मरे, बच्चों की परवरिश गड़बड़ होती है तो हो। अब आमतौर पे हिंदुस्तान में ऐसा होता तो है कि ज़्यादातर महिलाएं पहला ऑप्शन चुनती हैं, लेकिन इस महिला ने, यानी उस बच्ची की जो माँ है, उन्होंने दूसरा ऑप्शन चुना। कुछ दिनों तक उन्होंने अपने पति की सेवा की, लेकिन जब उन्हें लगा कि अभी आदमी बिस्तर से उठेगा ही नहीं, तो इसके साथ बाकी ज़िंदगी गुजारने का क्या मतलब। वक्त के साथ साथ बीमारी भी बढ़ती चली गई और साल दो हज़ार सत्रह अट्ठारह आ गया। और इसी सत्रह अट्ठारह आने के बाद जब इधर काफ़ी तबीयत ख़राब हुई, कोई इलाज कोई रिलीफ मिला नहीं, तो जो माँ थी बच्चियों की, वो एक आदमी के संपर्क में आती है जिसका नाम था शिशुपाल। शिशुपाल के संपर्क में आती है, शिशुपाल का नेचर उसे अच्छा लगता है, दोनों में बातचीत शुरू हो जाती है। अब बातचीत हो रही थी, कोई रोक टोक करने वाला था नहीं, सास ससुर कहीं और रह रहे थे। जो पति था वो बीमार ही था, मंदबुद्धि हो चुका था। बच्चियां भी छोटी थी, एक बच्ची दस साल की, एक बेटी सात साल की, तो फिर कोई रोक टोक नहीं था, कोई जानने पहचानने वाला नहीं था। लिहाजा बिना कोई झिझक के, बिना कोई दिक्कत के ये महिला शिशुपाल के करीब आती रही। वक्त के साथ साथ दोनों के बीच नज़दीकियां बढ़ी। एक समय बाद जो महिला थी वो शिशुपाल के घर में ही जाके शिफ्ट हो गई और यहाँ पे दो बच्चियाँ, एक दस साल की, एक सात साल की और एक मजलूम बाप, ये तीनों लोग छूट जाते हैं। इसके बाद कभी कभार मन होता तो अपने पति के घर पे आती, कुछ देर रहती, उसके बाद अपने आशिक, अपने बॉयफ्रेंड के पास चली जाती। ये सिलसिला भी चलता रहा। इसी बीच बच्ची जो बड़ी वाली थी, ग्यारह दस साल की बेटी, वो अपने किसी रिलेटिव के यहाँ चली जाती है। इधर जो छोटी वाली बच्ची अपने पिता के पास रह जाती है। अब कभी यहाँ पे आके खाना बना जाती, कभी बॉयफ्रेंड के पास चली जाती, खाना पहुँचा देती। यानी एक जो मजबूरी थी बस वही इस परिवार से जुड़ी रह गई। बाकी जो महिला थी अपने उस बॉयफ्रेंड के साथ पूरी तरह खुश थी। वक्त बढ़ा, धीरे धीरे साल आगे बढ़ा, साल 2018 आ गया और साल 2018 आने के बाद जो बड़ी वाली लड़की थी अचानक से अपने घर पे आती है और ठीक उसी टाइम उसकी जो छोटी वाली बहन थी वो भी बैठी थी। अब छोटी वाली बहन बैठी थी, जो बड़ी बहन थी किसी रिलेटिव के यहाँ गई थी। अपनी बहन को देखती है, देखने के बाद पूछती है कि बड़े दिनों बाद कैसी हो। अब छोटी बहन से जब ये सवाल बड़ी बहन पूछती है तो आमतौर पे ऐसा होता था कि बड़ी बहन के आते ही छोटी बहन खुश हो जाती थी, किलकारियाँ मारती थी कि दीदी कुछ लाई होंगी, कुछ गिफ्ट वगैरह देंगी। लेकिन आज ऐसा नहीं था। छोटी बहन बहुत धीमी चाल से चल रही थी, मानो ऐसा लगे कि जैसे उसके पैर में, उसके शरीर में कोई तकलीफ है।
अब ये चीज़ बड़ी बहन जब नोटिस करती है फिर पूछती है कि क्या बहुत थक गई हो, कोई दिक्कत है क्या, कोई तबीयत वगैरह में दिक्कत। अब ये तमाम सवाल बड़ी बहन पूछती है, छोटी बहन चुपचाप बैठी हुई है, न कुछ बोल रही न कुछ कह रही। लगातार बड़ी बहन पूछ रही, छोटी बहन खामोशी से सारे सवाल सुन रही। लेकिन जब ये सिलसिला आधे घंटे तक चला, बड़ी बहन को भी डाउट हो गया कि ज़रूर कुछ बात है, तभी मेरी चंचल रहने वाली बहन इतनी खामोश है। तो फिर उसने छत पे ले जाके अपनी बहन से ठीक से पूछा, और जब छत पे ले जाके अपनी बहन से ठीक से पूछताछ उसने की तो छोटी बहन ने जो कुछ बताया उसे सुनने के बाद बड़ी बहन सन्न रह गई। दरअसल शायद यही दर्द वो छोटी बहन का जो था वो बड़ी बहन भी कभी झेल चुकी थी। दरअसल छोटी बहन बताती है कि जो मम्मी है मुझे एक अंकल के पास लेके जाती है। अंकल वही हैं जो मम्मी से प्यार करते हैं, जो मम्मी के साथ शादी करना चाहते हैं। अंकल मेरे पास आते हैं, जब मम्मी मुझे लेके जाती हैं तो मेरे शरीर के सारे कपड़े अलग कर देते हैं और मुझे साथ कुछ ऐसा काम करते हैं जिससे मुझे पेट में बहुत तेज़ दर्द होता है। मैं दर्द से चीखती रहती हूँ, चिल्लाती रहती हूँ। उसके बाद जब मैंने मम्मी को ये तमाम चीज़ें बताई तो मम्मी ने मुझसे कहा कि बेटा ये चीज़ें होती रहती हैं और तुम्हें इस चीज़ की आदत डाल लेनी चाहिए और किसी से बताना मत, वरना ये जो अंकल हैं तुम्हें मार देंगे और तुम्हें देवता और भूत प्रेता के परेशान करेंगे। इसलिए मैं डर गई, लेकिन मुझे इतना दर्द हो रहा था कि मैं कुछ दिन तक न उठ पाई न बैठ पाई। उसके बाद फिर मम्मी मुझे लेके गई और ये चीज़ कई महीनों से मेरे साथ हो रही। अब छोटी बहन तो छोटी थी, लेकिन बड़ी बहन ग्यारह साल बारह साल की हो चुकी थी। तो उसने ये चीज़ जब सुनी तो तब तक शायद उसे वो नॉलेज, दुनियादारी की समझ हो चुकी थी, वो फ़ौरन समझ गई। लेकिन अब वो करे क्या, पिता से कह नहीं सकती, माँ ने ही सारा काम करवाया है, तो फिर इसमें इंसाफ होगा कैसे। अब बड़ी बहन सोचती रहती है, विचार करती रहती है कि क्या करूं क्या करूं, एक बारह साल की बच्ची जाए कहाँ, पुलिस के पास जाने की हिम्मत नहीं, पुलिस वालों को देख के वैसे भी बच्चे डरते हैं। बाप बेचारा बिस्तर पे पड़ा हुआ, माँ जो है उसी ने सब किया है, तो क्या करें। अब हफ्तों तक दोनों बहन बैठ के सोचती हैं कि किया क्या जाए। उसके बाद एक हफ्ते बाद इनके जहन में एक आइडिया आता है। उसके बाद जब घर पे माँ नहीं होती, अपने बॉयफ्रेंड से मिलने जाती है, तो ये दोनों अपना सामान पैक करते हैं और भाग जाते हैं अपने गांव दादी के पास, और दादी के पास पहुंच के पूरा वाकया सुनाते हैं कि मेरे साथ ऐसा हुआ। अब दादी ने जब ये बात सुनी तो दादी के तो पैरों तले ज़मीन खिसक गई। बुढ़ापे की एकमात्र जो लाठी थी उसका बेटा वो बिस्तर पे पड़ा। बहू चरित्रहीन निकल गई, किसी के साथ उसने संबंध बना लिया अपने पति को छोड़ के, और इधर उसने अपनी बेटी के साथ भी ऐसा करवाया। अब दादी एकदम टूट चुकी।
अब दादी इधर टूट चुकी है, इधर बच्चियां रो रही हैं, उन्हें भी समझ नहीं आ रहा, दादी भी एकदम खामोश। लेकिन फिर यहीं से दादी ने कमर कसी और उसने कहा कि बेटा <clears throat> तुम परेशान न रहो, तुम्हें इंसाफ मैं दिलवाऊंगी और तुम्हारी मम्मी को मैं जेल भिजवाऊंगी। अब काम बड़ा था, कोई छोटा टास्क नहीं था। लिहाजा जो दादी है उस 80 साल की उम्र में पूरा research करती है कि क्या करना चाहिए, सबसे पता करती है। मन में यह भी डर था कि कहीं किसी से जिक्र करो और मेरी बच्चियों की बदनामी ना हो जाए, तो गुपचुप तरीके से पता करती है कि क्या किया जा सकता है, कौन ऐसे लोग हैं जो इस केस में मेरी मदद करेंगे, कौन ऐसे लोग हैं जो इस केस में पूरा साथ देंगे, किसके पास जाऊं, किसका दरवाज़ा खटखटाऊं। ये तमाम चीज़ दादी बेचारी research करती है। research करने के बाद अपने दोनों बच्चियों को लेती है और लेने के बाद पहुंच जाती है चिल्ड्रन होम काउंसलिंग। जैसे तैसे करके पैसे इकट्ठे किए, किराया भाड़ा दिया और जब वहाँ पे पहुँचती है तो वहाँ पे जो महिला कर्मचारी थी उनको कुछ बताती है और बताने के बाद फिर उनसे कहती है कि एक बार आप मेरी बच्चियों की काउंसलिंग कीजिए और पूछिए कि इनके साथ क्या हुआ है और मेरी बच्चियों के इंसाफ की आप लड़ाई लड़िए। अब जब चिल्ड्रन होम काउंसलिंग के पास ये मामला गया तो फिर उन्होंने उन बच्चियों से पूछना शुरू किया कि क्या हुआ था और कैसे कैसे हुआ था। तो फिर इन बच्चियों ने बताना शुरू किया कि एक बार मैं एक अंकल के पास गई थी, मेरी मम्मी ही मुझे लेके गई थी। जाने के बाद वो अंकल मेरी मम्मी से कहते हैं कि तुम बाहर जाओ, मेरी मम्मी कुछ लाने जाती हैं। उसके बाद अंकल मेरे साथ बहुत गंदा काम करते हैं, इतना गंदा काम करते हैं कि मेरे शरीर से ब्लीडिंग होती है, जगह जगह मुझे काटते हैं, नोचते हैं। मैं मना करती हूँ तो मुझे मारते हैं, पीटते हैं और एकदम जानवरों की तरह मारते हैं। उसके बाद ऐसा कुछ करते हैं जिससे मेरे शरीर में बहुत दर्द होता है, मैं दर्द से कराहती रहती हूँ। उसके बाद मुझे उम्मीद थी कि मैं मम्मी से आऊँगी, मम्मी के आने के बाद उनसे शिकायत करूँगी, मम्मी इनको डांट लगाएंगी। मम्मी आती है, मैंने मम्मी से बताया कि मम्मी इन अंकल ने मेरे साथ ऐसा कुछ किया है, इस उम्मीद में कि शायद जो मेरी माँ है वो मेरे साथ स्टैंड ले और इन अंकल को डांटे फटकारे और मुझे यहाँ से लेके चले। लेकिन मेरी मम्मी ने कहा कि बेटा इस चीज़ की आदत डाल लो, कुछ दिन सही है, उसके बाद तुम्हें कोई दिक्कत नहीं होगी। मम्मी ने इतना कहा, उसके बाद मैं चुप हो गई, उन्होंने मुझे डांटा भी। उसके बाद जब जब अंकल का मन होता तब तब मम्मी मुझे लेके उन अंकल के पास जाती है। अब होम काउंसलिंग के सामने एक 7 साल की बच्ची अपना स्टेटमेंट दे रही। फ़ौरन मामला पुलिस में गया। अब एक गवर्नमेंट संस्थान इस मामले में जुड़ती है। अब मामला जब पुलिस में जाता है, जाने के बाद फ़ौरन एक्शन लिया जाता है, एफआईआर दर्ज होती है, पॉस्को एक्ट लगवाया जाता है, जांच पड़ताल शुरू हुई। इसके बाद सबसे पहले जो शिशुपाल था उसको गिरफ्तार किया गया। गिरफ्तार करने के बाद उसे बताया गया कि तुमने ऐसा किया, ये तमाम चीज़ें। इसके बाद फिर अब पुलिस ने अपना काम कर दिया, चार्जशीट बना ली, बच्ची का एक बाल जो बक-, बच्ची का जो बयान था वो तमाम चीज़ें हो गई। अब मामला कोर्ट में जाना था।
मामला कोर्ट में जाना था, वहाँ सारे सबूत होने थे, सारे गवाह होने थे, तमाम तरह की चीज़ें होनी थी। मामले की पैरवी करने वाला कौन? एक दादी, वो भी 80 साल की। दादी से कहा गया कि आप कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे। दादी ने कहा नहीं, मैं पूरे मामले की पैरवी करूंगी। दादी और बच्ची की वैसी अवस्था देखने के बाद पुलिस वालों ने भी सोचा कि इस मामले को अगर हम सही से कहें और कोर्ट से अनुरोध करें कि फास्ट ट्रैक कोर्ट पे इसको किया जाए तो शायद इंसाफ जल्दी मिल जाए। लिहाजा इस मामले को फास्ट ट्रैक कोर्ट में डाला गया। मामले की सुनवाई शुरू हुई। सुनवाई अब बच्चियों के बयान पे ही आधारित थी, क्योंकि दो मेजर दिक्कत थी। सबसे पहली बात कि बच्चियों के साथ जब कुछ हुआ था उस समय कोई बयान या फिर कोई मेडिकल हुआ नहीं था। जो कुछ था बच्चियों के प्रेजेंट के बयान पर निर्भर था। रेप हुए कई महीने गुजर चुके थे, तो उनके सबूत कहाँ से इकट्ठा किया जाए, यानी रेप हुआ है इस बात की पुष्टि कहाँ से हो, किसने किया इस बात की पुष्टि कहाँ से हो। चैलेंजिंग था मामला। पुलिस वाले जांच पड़ताल कर रहे हैं, छानबीन कर रहे हैं। सबसे पहले फिर से उन बच्चियों के बॉडी का चेकअप करवाया गया, लेकिन बच्चियां इतनी मासूम थी कि रेप हुए हुए भले ही महीने गुजर चुके थे, लेकिन उन फूल सी कोमल बच्चियों के साथ चूंकि रेप बड़ी बर्बरता के साथ हुआ था, तो कई ऐसी इंटरनल इंजरीज थी उस बच्ची के प्राइवेट पार्ट में अलग अलग जगहों पे जो हील ही नहीं हो पाई थी, यानी ऐसे गहरे घाव कि महीनों से ज़्यादा का वक्त लग गया भरने में। तो पहले तो उन घावों को आधार बनाया गया, साथ ही जो शिशुपाल था उससे सख्ती से पूछताछ हुई, तमाम तरह की और छानबीन हुई कि बच्चियां कब आती हैं, कब जाती हैं, क्या कुछ हुआ, एक बच्ची झूठ क्यों बोलेगी। उसके स्टेटमेंट को मैच कराया गया, क्राइम सीन पे मैच कराया गया, पूछा गया कि घर के अंदर क्या क्या है। पुलिस वाले वहाँ जाते हैं तो देखते हैं कि तमाम चीज़ें जो बच्ची ने अपने स्टेटमेंट में बताया वो चीज़ें एज इट इज़, यानी बिस्तर कैसा था, बेड कैसा था, पूरा सीन ऑफ क्राइम कैसा था, तमाम चीज़ें बच्चियों से पूछा जो गया था वो तमाम चीज़ें मैच हुई। कोर्ट में मामला गया, वक्त के साथ साथ मामले की सुनवाई हो रही, पेशी दोनों तरफ से हो रही। कोर्ट को भी लगने लगा कि चलो जो शिशुपाल है वो दोषी है, लेकिन इसी बीच एक बड़ी हैरान करने वाली खबर आती है। दरअसल जब कोर्ट को लग गया कि शिशुपाल दोषी है, अब इसको सज़ा सुनानी है, इसी बीच जो शिशुपाल था वो सुसाइड कर लेता है, यानी जो मेन आरोपी है वही सुसाइड कर लिया। अब मेन आरोपी ने सुसाइड कर लिया तो मामले में बचा क्या, यानी आपके ऊपर कत्ल का मुकदमा है, आपने सुसाइड कर लिया, आपकी जान चली गई तो मुकदमा चले कैसे। अब मामला फिर कमज़ोर पड़ गया, क्योंकि अब एक आरोपी है, अगर उससे पूछा जाए कि तुमने तो इकबाल जुर्म कर लिया, अब तुम ये बताओ तुम्हारे साथ कौन था, तो कोर्ट में जब फाइनल सज़ा सुनाई जाए तो उसी के बयान के आधार पे इस माँ को दोषी बन, बनाया जा सकता था। लेकिन जो मेन एक्यूज्ड है अभी वही मर चुका है, तो इसमें अब माँ का रोल प्रूफ कैसे हो। अब माँ को सज़ा दिलवानी थी चूँकि उसने ऐसा कुछ किया था, अपनी बच्ची को परोस दिया था, अपनी बच्ची का रेप करवाया था। अब पुलिस वालों के लिए फिर से चैलेंजिंग हो गया, क्योंकि अब तक तमाम चीज़ें इसी बयान पे आधारित थी कि जो शिशुपाल है वही बोल देगा, मामला ईजी हो जाएगा। अब पुलिस वाले फिर से जांच पड़ताल शुरू करते हैं, फिर से छानबीन करते हैं, फिर से तफ्तीश करते हैं। अब तफ्तीश का आधार क्या है कि बेटा आपकी मम्मी कब आपको लेके गई थी और लेके गई थी तो कहाँ लेके गई थी।
अब मेन जांच पड़ताल इस चीज़ पे आधारित है कि जब लेके गई थी और जिस समय रेप हुआ था, क्या माँ मौजूद थी या नहीं मौजूद थी। अब इसके लिए क्या किया जाए? तो फिर से जब जांच पड़ताल शुरू हुई तो पुलिस वालों ने अब दूसरा तरीका अपनाया। जैसे जब आपको लेके जा रही थी तो रास्ते में क्या आपको किसी ने देखा था? अब आमतौर पे लेके जा रही हैं तो कोई दुकान वाला, कोई दूध वाला, कोई चाय वाला। अब बच्ची ये बताती कि हाँ, जो फला अंकल है उन्होंने देखा था जाते हुए, मैंने उनको नमस्ते भी किया था। अब उन अंकल से पूछताछ हो कि क्या जब ये बच्ची जा रही थी तो आपने देखा था, क्योंकि अभी एक एक सीन को फिर से वहाँ तक रूम तक पहुँचाना है। उन अंकल ने कहा कि हाँ, मैंने देखा था। अब फिर हुआ कि जब आप उस घर के पास गई थी बेटा तो क्या वहाँ पे कोई था? बच्चियों ने कहा कि हाँ, एक ऐसे शख्स बैठे थे, इस तरह का बॉडी लैंग्वेज था, ऐसे कपड़े उन्होंने पहने थे। अब पुलिस वाले फिर से वापस आते हैं, उस शख्स की तलाश करें, लेकिन यहाँ दिक्कत मेन ये भी है, कितना पुराना मामला है, लगभग दो साल तीन साल गुजर गए, साल 2018 की ये बात है। अब सुनवाई होते होते साल 2021-22 आ गया। दादी बेचारी अलग पैर भी कर रहे हैं, पुलिस वाले अलग एड़ी चोटी का जोर लगा रहे हैं। लेकिन अब तीन साल पहले कोई बच्ची अपनी माँ के साथ कहीं जा रही हो, किसी ने देखा तो उसे क्या याद होगा। अब तमाम चीज़ें पुलिस वाले पता कर रहे हैं, बच्ची से भी पूछताछ कर रहे हैं, जो भी सबूत जो भी चीज़ मिल रही उसको इकट्ठा कर रहे हैं। साल 2022 आते आते तमाम तरह के सबूत इकट्ठा किए गए, तमाम तरह के बयान इकट्ठा किए गए। इधर एक चीज़ और हुई कि साल 2019 के आसपास जो पिता था इन बच्चियों का, उसकी मौत हो गई। अगर वो जिंदा होता तो ऐसे तो कोई महत्व नहीं था, जो कि बेचारा मंदबुद्धि था तो उसके बयान को रिकॉर्ड पे नहीं लिया जा सकता था, लेकिन हाँ, वो कुछ अगर बताता तो शायद उससे बात बनती। बहरहाल पुलिस वाले जांच पड़ताल कर रहे हैं, अलग अलग जगहों के कैमरे उन्होंने चेक किए, अलग अलग तस्वीरें निकाली, लड़कियों का जो मेडिकल था वो निकाला, साथ ही कई ऐसे लोग मिले, टोटल ऑन द रिकॉर्ड बात करूं तो 22 ऐसे लोग मिले जिन्होंने ये देखा कि बच्ची अपनी माँ के साथ गई थी। और अंत में उन्होंने जब गवाही दी तो अभी दो दिन या फिर कल की ही बात है, परसों तो संडे था तो कल की बात है, कल जो तिरुवनंतपुरम की कोर्ट है जिसकी जो जज साहिबा है माननीय न्यायाधीश जी आर रेखा, उन्होंने इस केस को जब सुना तो केस में सुनवाई करने के बाद इस मामले की पुष्टि हुई कि एक माँ जो शायद अब माँ कहने की हकदार नहीं है, वो अपने बॉयफ्रेंड को खुश करने के लिए, यानी उसने एक डिमांड रखी कि तुम अपनी बच्चियों को भी लेके आओ, तो अपने बॉयफ्रेंड को खुश रखने के लिए ऐसा भी नहीं था कि कोई सौतेली बेटी थी, कोई चचेरी बेटी थी, कोई और मामला था, अपनी ही सगी बेटियों को अपने उस बॉयफ्रेंड के सामने परोस देती है। और एक बार नहीं, दो बार नहीं, तीन बार नहीं, लगातार ये सिलसिला चलता रहा। आलम ये हुआ कि जो बच्ची है वो मानसिक रूप से इतनी प्रताड़ित हो चुकी है कि जांच करने वाले पुलिस वाले जब उस बच्ची के करीब जा रहे थे, उससे पूछताछ कर रहे थे, जब मेडिकल हो रहा था, तब भी वो बच्ची सहम जा रही थी, वो डर जा रही थी, शायद सात आठ साल की बच्ची।
उसे ये पता भी नहीं था कि उसके साथ अब मेडिकल होगा या फिर वो तमाम चीज़ें उसके साथ उसकी माँ ने करवाई है, वो फिर से होने वाली है। तो फिलहाल अगर आज की डेट में बात करूँ तो बच्चियों की जो उम्र है जिसके साथ ये तमाम चीज़ें हुई, जिसका मेन केस है, वो उसकी उम्र ग्यारह साल है और जो बड़ी वाली बेटी है उसकी उम्र भी चौदह से पंद्रह साल है। तो चौदह पंद्रह साल की ये दोनों, ग्यारह और पंद्रह साल की दोनों बच्चियाँ इस समय चिल्ड्रन होम के अंतर्गत अभी रह रही हैं। दादी बेचारी की ऐसी स्थिति नहीं थी कि इस उम्र में दो बच्चियों का पालन पोषण कर सके, और वे ऐसे हाल में जब बच्चियाँ ऐसे मानसिक दुर्गति के साथ गुजर चुकी हैं। लेकिन इस दादी ने जो कुछ लड़ाई लड़ी, पिता बेचारा मंदबुद्धि था, 2019 में उसकी मौत हो गई, माँ इस तरह की निकली और अंत में पाँच सालों तक, चार सालों तक लगातार लड़ाई लड़ते लड़ते अंत में कोर्ट ने भी ये माना कि जो महिला है उसने रेप करवाया है। इधर जो महिला का वकील था उसने भी एक टर्मिनोलॉजी चल दी। दरअसल जो आदमी था जब उसकी मौत हो गई शिशुपाल, उसने सुसाइड कर लिया। तो फिर इस महिला के वकील ने गेम पलटा और कहा कि अगर वो दोष है उसने सुसाइड कर लिया, मेरी क्लाइंट यानी जो महिला थी उसका कोई योगदान नहीं था और यहीं से केस चैलेंजिंग बना और इसने कुछ किया नहीं था, इसको क्षमा कर दिया जाए। लेकिन जो जज साहिबा रेखा हैं उन्होंने इस पूरे केस को जब समझा तो फिर ये फैसला दिया कि महिला कहीं से भी क्षमा या फिर ऐसा नहीं है कि ये किसी चीज़ से अनजान है, इसकी पूरी गलती है, इसने नारी जात को शर्मसार कर दिया है, माँ शब्द को एक तरह से गाली दे दी है, इसलिए इसको 40 साल की सज़ा और बीस साल, आ, बीस हज़ार रुपये का जुर्माना लगाया जाता है इसके ऊपर। तो पाँच सालों बाद, चार सालों बाद इन दोनों बच्चियों को न्याय तो मिला, लेकिन शायद जो छवि इनके जहन में एक बार भर गई वो ज़िंदगी भर न निकल पाए। लेकिन सलाम है ऐसी दादी को जिन्होंने इस तरह की लड़ाई लड़ी और 80 साल की उम्र में अपनी बच्चियों को एक तरह से इंसाफ दिलवाया और एक मिसाल पेश की कि कोई भी हो इंसाफ होता ज़रूर है अगर कोई करवाने वाला हो तो। तो फिलहाल ये थी बेहद अफसोसनाक कहानी। ऐसी कहानियाँ जब आती हैं तो एक तरह से आत्मा कचोट जाती है, क्योंकि रेप होते हैं ये हमारे समाज का भी एक तरह से अंग बन चुका है। बड़ी अफसोसनाक बात है लेकिन सही है। लेकिन जब घर वाले परोस दें तो मनोबल टूट जाता है कि ये सुरक्षित लोग कहाँ हैं। तो फिलहाल ये थी पूरी कहानी। अब आपसे कल फिर मुलाकात होगी किसी दूसरी कहानी के साथ। तब तक अच्छे रहिए, खुश रहिए, अपना ख्याल रखिए, अपने देश का ख्याल रखिए। जय हिंद, वंदे।